नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। सामुद्रिक शास्त्र में स्त्रियों के नेत्र संबंधी लक्षणों का वर्णन विस्तार से किया गया है। स्त्रियों के नेत्र से उनके स्वभाव एवं भविष्य के बारे में पता किया जा सकता है। स्त्रियों के आंखों का आकार, आंखों का रंग तथा आंखों के पास मौजूद तिल इत्यादि के विषय में सामुद्रिक शास्त्र में जानकारी दी गई है। सामुद्रिक शास्त्र एक प्राचीन विद्या है, जिसमें मनुष्य के शरीर के अंगों के आधार पर भविष्य जानने की विधि का वर्णन किया गया है। इसमें हस्त लक्षण, दंत लक्षण, नासिका लक्षण, नेत्र लक्षण आदि प्रकार के शरीर के अंगों के लक्षणों का वर्णन मिलता है। शरीर के अंगों की बनावट जैसी होती है, ठीक वैसा ही उस मनुष्य का स्वभाव एवं भविष्य निर्मित होता है। यूं कहा जाए तो मनुष्य अपना भाग्य लेकर ही जन्म लेता है। जो उसके भाग्य में लिखा हुआ होता है वही उसके साथ होता है। भाग्य को कोई बदल नहीं सकता, किंतु शरीर पर कुछ निशान कई वर्षों बाद प्रकट होते हैं, जैसे हथेली की रेखाएं और माथे की रेखाएं बनती है और मिटती भी है। यह उसके कर्मों पर ही निर्भर करता है। आज हम जानने वाले हैं स्त्रियों के आंखों के लक्षणों के बारे में। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार स्त्रियों की आंखों से पता चलता है कि उनका स्वभाव कैसा है और उनका भविष्य कैसा रहेगा। आंखों से ही उनके शुभ अशुभ लक्षणों का पता आसानी से चल जाता है। तो चलिए जान लेते हैं स्त्रियों की आंखों से उनके स्वभाव एवं भविष्य के कौन से रहस्य पता चलते हैं। सबसे पहली बात, हिरनी के समान नेत्र। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यदि किसी स्त्री की आंखें हिरनी के समान हो तो इसे शुभ लक्षण समझना चाहिए। ऐसी स्त्री अपने जीवन में सभी प्रकार के सुखों का उपभोग करती है। वह जिसके साथ भी विवाह करती है उसके लिए वह शुभ ही होती है। दूसरी बात, गोल तथा बिल्ली के समान आंखें। जिस स्त्री की आंखें गोल हो और बिल्ली के जैसी हो तो वह कुटिल एवं कपटी स्वभाव की होती है। ऐसी स्त्री क्लेश उत्पन्न करने वाली और दूसरों को दुख देने वाली होती है। इनके साथ कोई भी पुरुष कभी सुखी नहीं रह पाता। ऐसी औरतें जहां पर भी जाती है वहां पर उपद्रव करती है और दूसरों की निंदा करना इन्हें बहुत अच्छा लगता है। इनका स्वभाव अत्यंत स्वार्थी और क्रूर होता है। ये कभी दूसरों पर दया नहीं करती। तीसरी बात, पीली आंखों वाली स्त्री। जिस स्त्री की आंखें पीली होती है वह अत्यंत कामुक होती है। इनके कई पुरुषों के साथ संबंध होते हैं। विवाह के पश्चात भी ऐसी स्त्री पराये पुरुषों के साथ संबंध स्थापित करती है। इनसे विवाह करने पर पुरुष दुख ही प्राप्त करता है। चौथी बात, लालिमा लिए हुई आंखें। जिस स्त्री की आंखें लालिमा लिए हो, अर्थात आंखों में सदा ही खून की तरह लाल दिखाई देती हो, ऐसी स्त्री पर पुरुष गामिनी होती है। इनके कई अनैतिक संबंध होते हैं। इनका स्वभाव अत्यंत क्रोधी होता है। ये पति को अपना दास बनाकर रखती है।
पांचवी बात, जल से भरे नेत्र। यदि किसी स्त्री के नेत्र सदा ही जल से भरे हुए होते हैं, वह बहुत ही दयालु स्वभाव की होती है। ऐसी औरतें अत्यंत शुभ लक्षणों वाली होती है। यह सभी से प्रेम करने वाली और परिवार को जोड़कर रखने वाली होती है। इनसे विवाह करने वाले पुरुष भाग्यशाली होते हैं। छठी बात, धसे हुए नेत्र वाली औरतें। जिस स्त्री की आंखें धसी हुई होती है, वह अत्यंत चंचल स्वभाव की मानी गई है। ऐसी स्त्री सदा ही चिंता से घिरी रहती है। ये अपनी ही गलतियों के कारण बार बार मुसीबत में पड़ जाती है। सातवीं बात, सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जो स्त्री बातें करते समय अपनी बाई आंख दबाती है, वह धन की लालची होती है। ऐसी स्त्री पैसे के लिए कोई भी अनिष्ट कार्य कर सकती है। ऐसी स्त्रियों से सावधान ही रहना चाहिए। ये किसी को भी फंसाकर अपना काम निकलवाने में माहिर होती है। आठवीं बात, हंसते वक्त जो स्त्री अपने नेत्र घुमाती हो वह भी अशुभ होती है। ऐसी स्त्रियों को पराये पुरुष का साथ अच्छा लगता है। यह स्त्री जीवन में कई पुरुषों संग संबंध बनाती है। बहुत ही छोटे आंखों वाली औरतें स्वार्थी होती है। यह अपने जीवन में बहुत धन प्राप्त करती है, किंतु इन पर भरोसा करने वालों को दुख ही भोगना पड़ता है। जिस स्त्री की भोहें बहुत मोटी हो वह क्रोधी स्वभाव की होती है। ये औरतें मंद बुद्धि की और झूठ बोलने वाली होती है। जिस स्त्री की भोहें ठीक से दिखाई नहीं देती है वह निर्धन होती है। खुरदुरे बालों वाली भोहें अशुभ फल देती है। कमानीदार भोहे वाली औरतें शुभ लक्षणों वाली होती है। जो स्त्री नींद में अपने दांत पिसती है अथवा किटकिटाती है वह धन का नाश करने वाली होती है। जिन औरतों के माथे पर चार रेखाएं दिखाई देती है वह सौभाग्यशाली होती है। माथे पर तीन रेखाएं हो तो वह दीर्घायु होती है। माथे पर केवल एक ही रेखा हो तो वह शुभ नहीं होती है। जिस स्त्री के चलने से धरती हिलती है अथवा थप थप जैसी आवाज आती है तो वह अत्यंत क्रोधी स्वभाव की होती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से सामुद्रिक शास्त्र में स्त्रियों के शुभ अशुभ लक्षणों के विषय में बताया है। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपका धन्यवाद।